नमस्कार, मैं मयंक और आज के इस रैपिड फायर क्लास में डिस्कस करूंगा new appointments in India 2023। इससे संबंधित एक क्लास मैं पहले कर चुका हूं और जितने भी इम्पोर्टेंट Appointments थे जो हमें लगे कि इस तरह के क्वेश्चंस बार-बार पूछे जाते हैं वो मैंने आपको पहली क्लास में डिस्कस कर दिया है। आज की इस दूसरी क्लास में और कुछ इंपॉर्टेंट Appointments हैं जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो एक एक क्वेश्चन को लास्ट तक देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, स्किप करने की जरूरत नहीं है। कोई सा भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, तो जब तक आपका सिलेक्शन हो जाए तब तक आप पढ़ते रहें और जानकारी इकट्ठी करते रहें। चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने? Who has become the new Director General of Border Security Force? Options are Birendra Singh Pathania, G Ashok Kumar, Nitin Agarwal या Krishna Murthy Subramaniam. Correct answer is Nitin Agarwal. BSF के नए महानिदेशक नियुक्त हुए हैं, उनका नाम है नितिन अग्रवाल। आइए कुछ बीएसएफ से संबंधित आपको पॉइंट्स बता देता हूं, आप नोट डाउन कर लीजिएगा उसको। बीएसएफ की स्थापना हुई थी 1 दिसंबर 1965 में। कब हुई थी? 1 दिसंबर 1965, 1965, ठीक ना। और इसका हेडक्वार्टर जो स्थित है वो न्यू दिल्ली में है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के नए कानून मंत्री कौन बने हैं? Who has become the new law minister of India? Options are Arjun Ram Meghwal, Sachin Shinde, Ravishankar Prasad, Anand Raman S. Correct answer is Arjun Ram Meghwal, ठीक ना। तो भारत के नए कानून मंत्री जो नियुक्त किए गए हैं, बने हैं, उनका नाम है अर्जुन राम मेघवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? Who has become the new CEO of NITI Aayog? Options are B V R Subrahmanyam, Anup Banerjee, Rajvardhan Singh या नटराजन सुंदर। यहाँ पर सबकी इमेजेस भी है, अगर आपने इमेज में भी पहले देखा हुआ है तो आप यहाँ से जज कर सकते हैं। करेक्ट आंसर है बी वी आर सुब्रमण्यम, ठीक है। बी वी आर जो है नीति आयोग के नए सीईओ नियुक्त हुए हैं। अब नीति आयोग की स्थापना कब हुई है? नीति आयोग की स्थापना हुई है 1 जनवरी 2015 को। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर है वो नई दिल्ली में है।
इसका हेडक्वार्टर जो है वो नई दिल्ली में है और इसका मुखिया यानी कि हेड, चेयरमैन, आप किसी भी नाम से पुकारें, वो प्राइम मिनिस्टर होता है। ठीक है, तो नीति आयोग का जो हेड होगा वो प्राइम मिनिस्टर होगा। सीईओ जो नियुक्त हुए हैं वो बी वी आर सुब्रमण्यम नियुक्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के नए केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने हैं? Who has become the new Central Vigilance Commissioner of India? Central Vigilance Commissioner of India कौन नियुक्त किए गए हैं? Options are Praveen Kumar Srivastava, Rajiv Singh Raghuvanshi, Shyam Kumar Srinivasan या समीर वेंकटपति कामत। आइए जानते हैं, करेक्ट आंसर है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। ठीक है, तो न्यू सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर जो नियुक्त किए गए हैं उनका नाम है प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। इमेज में आप देख सकते हैं। ठीक, आइए इसकी भी बात कर लेते हैं। सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर की स्थापना, ठीक है ना, ये इस विभाग की स्थापना जो हुई वो कब हुई? तो इसका स्थापना जो हुआ वो 11 फरवरी 1964 को हुआ था। इस्टेब्लिश्ड ऑन 11 फेब 1964 और इसका भी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क के 14वें निदेशक कौन बने हैं? Who has become the fourteenth director of Bhabha Atomic Research Centre? BARC के 14वें निदेशक कौन बने हैं? Options are Vivek Bhasin, Rajnish Kumar, Tapan Singhel या राजीव चौधरी। करेक्ट आंसर है विवेक भसीन। आप यहाँ इमेज में भी इनको देख सकते हैं, ये विवेक भसीन है। ठीक, अब बार्क की स्थापना कब हुई है? बार्क की स्थापना एस्टेब्लिश्ड ऑन 3 जनवरी 1954। बार्क की भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की स्थापना जो हुई वो 3 जनवरी 1954 को हुई है और इसका हेडक्वार्टर जो स्थित है वो मुंबई में है, महाराष्ट्र। ठीक है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है बार्क का, भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का, उसका हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत के नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ठीक है, सीडीएस कौन बने हैं? तो chief of defence staff CDS के चीफ कौन बने हैं? Who has become the new chief of defence staff of India? Options are Manoj Mukund Naravane, Manoj Pande, Anil Chauhan या विपिन रावत। यहाँ इमेज भी है, अगर आप गेस कर सकते हैं, कहीं न्यूज में आपने देखा हो तो आप जज कर सकते हैं कि इसमें से कौन है। करेक्ट आंसर है इसका अनिल चौहान, ठीक है ना। अनिल चौहान जो है वो नए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बने हैं। क्लियर है। अब आइए सीडीएस की स्थापना अगर हम बात करें तो कब हुई? ये फर्स्ट जनवरी 2020 यानी 2020 में सीडीएस की स्थापना की गई। तो फर्स्ट जनवरी को इसकी स्थापना हुई 2020 में। और सीडीएस के पहले चीफ जो बने थे वो बने थे जनरल विपिन रावत। क्लियर है, ये दो बातें आप जरूर याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग एनसीडब्ल्यू की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय महिला आयोग, who is the current chairperson of National Commission for Women? ठीक, नेशनल कमीशन फॉर वीमेन के प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? ऑप्शंस आर कमला सलारिया, रेखा शर्मा, मेघना अहलावत या आयुषी मित्तल। चलिए, correct answer is Rekha Sharma. ठीक है, तो chairperson of National Commission for Women is Rekha Sharma. अब इसकी स्थापना कब हुई नेशनल कमीशन की, ठीक है ना, फॉर द वीमेन, तो इसकी स्थापना हुई 1992 में। नोट कर लीजिएगा, 1992 में एनसीडब्ल्यू की स्थापना हुई और इसका हेडक्वार्टर आता है नई दिल्ली में। एनसीडब्ल्यू का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष। देखिए पहली महिला अध्यक्ष बनी है, इसलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट में क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है ना। तो इसको नोट रखिएगा कि सीसीआई की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है। Who has become the first women chairman of Competition Commission of India. ठीक, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया की पहली महिला अध्यक्ष, ठीक है, जानवी डांगेती, सुरेखा यादव, रवनीत कौर या Salija Dhami. Correct answer is Ravneet Kaur. ठीक है, रवनीत कौर, यहाँ इमेज आप देख सकते हैं, उन्हीं की इमेज है। तो रवनीत कौर जो है वो बनी है first women chairman of CCI. आइए इसकी स्थापना कब की गई है वो जानते हैं। इसकी स्थापना हुई है सीसीआई की 14 अक्टूबर 2003 में। कब स्टेब्लिश किया गया? 14 अक्टूबर 2003 को इसकी स्थापना किया गया और इसका हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। तो सीसीआई का भी हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक के नए डिप्टी गवर्नर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ठीक है, who has been appointed as the new deputy governor of Reserve Bank of India? Options are Ravi Subramaniam Kumar, Sanjay Kumar Mohanty, Laxman Das Mittal या स्वामीनाथन जानकी रमन। चलिए, इसका सही आंसर है स्वामीनाथन जानकी रमन। ठीक है, नए डिप्टी गवर्नर के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। और अगर आपसे गवर्नर पूछे आरबीआई का तो है शक्तिकांत दास। तो आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। आरबीआई की स्थापना हुई 1 अप्रैल 1935 को, फर्स्ट अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई और आरबीआई का हेडक्वार्टर स्थित है मुंबई में। अगला क्वेश्चन, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई के नए महानिदेशक कौन बने हैं? Who has become the new director general of Geological Survey of India? Geological Survey of India के नए डायरेक्टर जनरल के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं राजेंद्र गरखल, आशीष कुमार, नवीन चावला या जनार्दन प्रसाद। करेक्ट आंसर है जनार्दन प्रसाद। क्लियर? तो जनार्दन प्रसाद को नया डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के लिए। इसकी स्थापना जो हुई है जीएसआई की, वो 4 मार्च 1851 को हुई है। नोट डाउन कर लीजिएगा, जीएसआई की स्थापना 4 मार्च 1851 को हुई है और इसका हेडक्वार्टर स्थित है कोलकाता में। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए 10 इंपॉर्टेंट Appointments थे। इससे पहले की क्लास में मैं 10 इंपॉर्टेंट Appointments करा चुका हूं। थोड़े-थोड़े Appointments को आप रेगुलर याद करते रहिए और वीडियो को बार-बार देखा करें ताकि ये लोग आपको याद रहें, क्योंकि ये एज ए करंट भी इस्तेमाल होता है। जितने भी क्वेश्चंस ये आपको बनाए जाते हैं ये सारे करंट के तौर पे भी इस्तेमाल होते हैं और साथ में जीके के पार्ट में भी ये इंक्लूड होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरह का लाइक वेटेज एग्जाम्स के अंदर बहुत रहता है जीके पार्ट में, और यही पार्ट अगर कमजोर होता है तो आपका स्कोर कम हो जाता है। तो इसको कम नहीं होने देना है, इसका रेगुलर आप प्रैक्टिस करते रहें। ठीक है, हर वीडियो की तरह आपको पता है ऑफलाइन क्लासेस के लिए आपको कहाँ विजिट करना है और ऑनलाइन के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं आज की क्लास आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी। जिन स्टूडेंट्स का 10 में से 9 करेक्ट हैं, 10 में से 8 करेक्ट हैं, वो जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में मेंशन किया करें कि आपकी एक्यूरेसी जो क्लास तैयार की जा रही है उसमें कितनी है। और अगर कमजोर बच्चे हैं लाइक वीक स्टूडेंट जिनका एक दो नंबर ही आ पा रहा है, दस में से एक या दो क्वेश्चन ही सही हो पा रहे हैं, तो वो रेगुलर बेसिस पर इस तरह की क्लासेस ज्वाइन करते रहें, प्रैक्टिस करते रहें, बुक से पढ़ें, न्यूज़पेपर उठाएं, बट पढ़ना ना छोड़ें जब तक आपका कहीं कुछ फायदा ना हो जाए। ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप सभी के साथ जय हिंद।